कौनसे स्टोक में इन्वेस्टर ने ज्यादा कमाया 1-1-2014 को स्टोक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टोक प्राइस थी 23 मार्च 2020 को जब निफ्टी लोईस्ट प्राइस थी और करन्ट प्राइस है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए दोनों स्टोक में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई मार्च 2020 में इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करन्ट वेल्यू है यही फिगर्स चार्ट में देखते हैं यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स डिपोजिट की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती FD के 8% के मुकाबले निफ्टी ने कितने परसंटेज का रिटन दिया दोनों स्टोक्स ने कितने परसंटेज का रिटन दिया विनर है आज अगर किसी को 1,000,000 रुपए इंवेस्ट करने है तो वो क्या करे दोनों मैं से किसी स्टोक में इंवेस्ट करे निफ्टी 50 स्टोक में इंवेस्ट करे या FD में करे दोनों शेर के और निफ्टी के अन्यूलाइज रिटन परसंटेज हमने देखे वही return percentage अगर बविश में भी continue होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा आए देखते हैं जर बालो झाल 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 Thank you.